हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं amazing wife के चैप्टर सिक्स। चैप्टर फाइव में हमने देखा था कि becky अपने कज़न ब्रदर की शादी के लिए इंग्लैंड चली जाती है। अब आगे इंग्लैंड पहुंचने के बाद becky हर रोज़ freen को कॉल करती है, उससे बातें करती है। इस समय becky और उसकी फैमिली एक होटल में रुके हुए थे। उसके कज़न की शादी में becky अपनी फैमिली के साथ मैरिज प्लेस में जाती है। उन्होंने एक कार रेंट पर ली है क्योंकि शादी एक विलेज एरिया में थी। फंक्शन के बाद जब वे अपने होटल में लौट रहे थे तो पहले ही अंधेरा हो चुका था। मिस्टर एंड मिसेस आर्मस्ट्रॉन्ग आगे बैठे थे और becky पीछे। रास्ते में गाड़ी चलाते समय पूरी फैमिली कंपनी बनाने के बारे में बात कर रहे थे। becky के पिता जल्द से जल्द कंपनी खोलना चाहते थे। तभी कार पहाड़ी की तरफ एक मोड़ पर मुड़ी। अचानक सड़क की दूसरी तरफ से तेज स्पीड में आ रहे ट्रक ने उनकी कार को कुचल दिया। मॉम, डैड, becky अपनी मॉम डैड के लिए चिल्लाई। ऐसा लगा जैसे उसकी पूरी लाइफ उसकी आंखों के सामने घूम गई हो। फिर सब कुछ ब्लैंक हो गया। becky ने अपनी आंखें खोली, सब कुछ शांत लग रहा था। उसे तुरंत एक्सीडेंट याद आया और अपने मॉम डैड को फोन किया। तभी एक नर्स दौड़ते हुए उसके पास आई और डॉक्टर को बुलाया। डॉक्टर ने आके becky को चेक किया। becky ने डॉक्टर से अपनी फैमिली के बारे में पूछा, लेकिन डॉक्टर ने कहा कि उसने उसकी दादी को कॉल कर दिया है, वह यहाँ आ रही हैं। उन्होंने becky को आराम करने के लिए कहा। becky ने अपनी आंखें बंद कर ली और अपने मोम डैड को देखा और freen को देखा। तभी उसने अपना फ़ोन ढूंढा, लेकिन नहीं मिला। तभी उसकी दादी दौड़ते हुए उसके पास आई और उसे हग करती है और रोते हुए कहती है, हे भगवान, thank you. Becky ने अपनी दादी को पकड़ लिया। becky कहती है, दादी मैं ठीक हूँ। becky पूछती है, दादी माँ और डैड कहाँ हैं, क्या वे ठीक हैं? दादी ने आंसू भरी आंखों से becky की तरफ देखा और कहा, becky मैं कैसे कहूँ। ये सुनकर becky की हार्ट बीट तेज होने लगी। उसे लगा कि कुछ ठीक नहीं है। becky कहती है, दादी मुझे बताओ वे कहाँ हैं, मैं उन्हें देखना चाहती हूँ। ये कहते हुए becky ने बैठने की कोशिश की, लेकिन उसकी दादी ने उसका हाथ पकड़ लिया और कहा, बैक रुको, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। दादी की बात सुनकर becky कहती है, हाँ दादी मैं आराम करूँगी, लेकिन मुझे पहले मोम डैड को देखने दो। गहरी सांस लेने के बाद दादी ने एक सिंपैथी भरी आंखों से becky की तरफ देखा। थोड़ी देर बाद दादी कहती है, becky तुम्हारे पेरेंट्स एक्सीडेंट में नहीं बच सके। ये सुनकर becky की दुनिया उसकी आंखों के सामने खत्म हो गई और उसे विश्वास नहीं हो रहा था। उसके आंसू बेकाबू होकर गिर रहे थे। इस समय becky दिल खोलकर रो रही थी। इसके बाद becky कहती है, वे कहाँ हैं दादी, मैं उन्हें देखना चाहती हूँ। becky की बात सुनकर दादी कहती है, हम बाद में जाएंगे मेरे बच्चे, लेकिन अभी तुम्हें आराम करने की ज़रूरत है। becky कहती है, दादी क्या हमें उनका अंतिम संस्कार नहीं करना है? यह सुनकर दादी ने एक गहरी सांस ली और फिर दुखी आंखों से becky की तरफ देखती रही और फिर कहा, वे पहले ही हो चुका है।
दादी कहती है, तुम छह महीने से कोमा में थी। दादी की बात सुनकर becky को विश्वास नहीं हुआ और दादी की तरफ़ देखते हुए कहा, दादी, आप क्या बात कर रही हैं? दादी बताती है, यह सच है मेरे बच्चे। छह महीने से तुम कोमा में थी। तब becky पूछती है, हम कहाँ हैं दादी? दादी बताती है, हम इंग्लैंड में हैं। तुम्हारे अंकल तुम्हारी देखभाल के लिए मुझे यहाँ ले आए। किसी को भी यकीन नहीं हो रहा कि तुम कोमा से बाहर आ गई हो, लेकिन भगवान का शुक्र है, अब सब ठीक है। ये सुनकर becky बहुत बुरी तरह रोई और अपना फ़ोन मांगा, लेकिन दादी ने कहा कि उन्हें नहीं पता, शायद एक्सीडेंट के दौरान टूट गया या फिर कहीं खो गया। इसके बाद दादी ने उसे आराम करने के लिए कहा ताकि वे थाईलैंड वापस जा सके। उसके अंकल और दादी ने becky के पेरेंट्स का अंतिम संस्कार किया। कुछ समय बाद becky के अंकल उससे मिलने आते हैं और उसे पावर ऑफ़ अटॉर्नी देते हैं, जो उसके डैड उसके लिए छोड़ गए थे। इसमें मिलियंस ऑफ़ मनी और प्रॉपर्टी उसके नाम पर है। उसके अंकल ने उससे वादा किया है कि वे कंपनी बनाने में उसकी हेल्प करेंगे, जिसका सपना उसके डैड ने देखा था, क्योंकि उसके अंकल भी एक बिजनेसमैन है। becky ये देखकर अपने अंकल को थैंक यू करती है। वह freen और इरिन से कांटेक्ट करना चाहती थी, लेकिन नहीं हो पाया। उसके अंकल और दादी ने कहा कि उसे पहले खुद की केयर करनी चाहिए। करीब एक महीने के बाद सब कुछ नॉर्मल हो गया। becky बिल्कुल ठीक है। इसके बाद दादी और becky वापस थाईलैंड आ गए। अब becky अपनी दादी के साथ अपने मोम डैड की हवेली में रहती है। उन्होंने एक हेल्पर रखी है, उसका नाम मिस बेस है। उसकी उम्र चालीस के आसपास है। becky नहीं चाहती कि उसकी दादी अब घर में अकेली रहे, क्योंकि becky अब काम में बिज़ी होने वाली थी। इसके बाद becky सबसे पहले इरिन के घर गई, क्योंकि वह उसके घर के पास रहती थी। becky ने इरिन के घर पहुंचकर डोर पर नॉक किया। इरिन ने डोर ओपन किया और थोड़ी देर के लिए वहीं खड़ी रही। उसने एक सेकंड के लिए अपनी आँखें झपकाई और चिल्लाई और becky की तरफ़ दौड़ी और उसे हक किया। इरिन पूछती है, बैक, तुम इतने टाइम से कहाँ थी? फिर कभी ऐसा मत करना। becky ने इरिन को सब कुछ बताया। इरिन को विश्वास नहीं हो रहा था कि उसकी दोस्त के साथ ये सब कुछ हो गया। इरिन बताती है, आपसे कांटेक्ट टूट गया तो मैंने मोम डैड का नंबर ट्राई किया, उनके नंबर भी बंद थे। फिर मैं दादी के घर गई तो वहाँ मुझे पता चला कि उन्हें कोई इंग्लैंड ले गया है। मैंने मकान मालिक से नंबर मांगा, लेकिन वो भी नहीं लगा। इरिन आगे कहती है, बैक, मैं परेशान थी, केवल एक ही ऑप्शन था इंग्लैंड आने का, लेकिन मुझे पता नहीं था कि तुम वहाँ कहाँ रहती हो, तो मैं वहाँ किससे पूछती। इरिन की सारी बातें सुनने के बाद becky कहती है, ठीक है इरिन, बात अब ये है कि मैं अब वापस आ गई हूँ। इरिन कहती है, मुझे मोम डैड के लिए अफसोस है। becky हम्म करते हुए कहती है, अब वे अच्छी जगह हैं। इतना कहकर उन दोनों ने एक दूसरे को हक किया और रोने लगे। becky कहती है कि वह freen से मिलने उसके घर जाना चाहती है, लेकिन becky ने इरिन के चेहरे पर बेचैनी देखी।
तो becky ने इरिन से पूछा, क्या बात है इरिन? इरिन कहती है, बैक, मुझे नहीं पता कि मैं कैसे कहूँ। becky कहती है, बस कह दो, मैं सुन सकती हूँ। ये मेरे मोम डैड की मौत की खबर से बुरी बात नहीं हो सकती। मैं इसे सुन सकती हूँ, बस मुझे बताओ। इरिन थोड़ा परेशान होकर बताती है, बैक, उसकी सगाई हो चुकी है और अगले महीने उसकी शादी है। becky बस शांत होकर सुनती रही, एक भी आँसू नहीं गिरा। शायद उसके आँसू पहले ही सूख चुके थे। थोड़ी देर बाद becky ने पूछा, कौन है वो पर्सन? इरिन बताती है, मुझे नहीं पता, वह एक मैन है, उसकी माँ ने चुना है। वह पिछले तीन महीनों तक हर दिन तुम्हारे बारे में पूछने आती थी, लेकिन मैं उसकी हेल्प नहीं कर सकी। वह भी मेरी तरह हेल्पलेस थी। वह शादी नहीं करना चाहती है, लेकिन उसकी माँ की हालत के कारण उसने हाँ कहा। उसने लंबे टाइम तक आपका वेट किया। हो सकता है समय के साथ उसकी सारी उम्मीदें खत्म हो गई हो। सारी बातें सुनने के बाद becky हम्म करती है और फिर कहती है, इरिन, क्या तुम उसे मुझसे मिलाने ला सकती हो? मैं उससे लास्ट टाइम मिलना चाहती हूँ और मेरे वापस आने के बारे में उसे कुछ मत बताना। इरिन ने freen को फ़ोन किया और उसे एक कॉफ़ी शॉप में आकर मिलने के लिए कहा। इस समय कॉफ़ी शॉप में इरिन और becky freen का वेट कर रहे हैं। उन्होंने कॉर्नर वाली सीट ली है। तभी freen कॉफ़ी शॉप के अंदर उनकी तरफ़ आती है, लेकिन जब उसने becky को देखा तो वह रास्ते में ही फ्रीज हो गई। वह वहीं खड़ी रही, वह बिल्कुल भी हिल नहीं सकी। तभी इरिन अपनी सीट से खड़ी हुई और उसे लेकर आई और becky के सामने वाली चेयर पर बिठा दिया। इसके बाद इरिन दो कॉफ़ी लेकर आई और उनके सामने रख दी, लेकिन किसी ने भी हाथ नहीं लगाया। इरिन कुछ बहाना बनाकर वहाँ से चली गई। freen becky की तरफ़ नहीं देख सकती थी, लेकिन becky ने अपनी नज़रें freen से एक पल के लिए भी नहीं हटाई। उन्होंने कुछ भी बात नहीं की। थोड़ी देर बाद becky कहती है, कांग्रेस, मैंने सुना है आपकी सगाई हो गई है, इस बार सच में। यह सुनकर freen के आँसू चुपचाप गिरने लगे। वह अपने आँसू पोंछती है और becky से पूछती है, आप इतने टाइम से कहाँ थी? आपका कोई पता नहीं था। becky बताती है, मैं छः महीने से कोमा में थी। तभी क्या? ये सुनकर freen ने becky की तरफ़ देखा। becky ने सब कुछ freen को बताया। ये सुनकर freen और भी ज़ोर से रोने लगी। उसे समझ नहीं आ रहा कि वह क्या करे। इसके बाद becky ने अपने चेहरे पर स्माइल लाते हुए कहा, मैं यकीन नहीं कर सकती कि अब मैंने सभी को खो दिया जिनसे मैं सबसे ज़्यादा प्यार करती थी, मॉम, डैड और आप। मुझे नहीं पता कि अब मुझे क्या करना है। freen कहती है, मुझे अफसोस है मॉम डैड के लिए। becky बस हम्म करती है। freen बताती है, मैं तुम्हारे बिना निराश हो गई थी और मेरी माँ बीमार है, उन्हें कैंसर है और उन्होंने मरने से पहले मुझे शादी करने के लिए कहा और मुझे ये भी नहीं पता था कि आप कहाँ हैं और कब आएँगी। मैंने सारी उम्मीद खो दी थी और माँ के लिए मैंने शादी के लिए हाँ कह दिया। freen की बात सुनकर becky कहती है, मुझे पता है, मैंने इरिन से सुना, उसने मुझे सब कुछ बताया, ये ठीक है।
आप प्लीज़ रो मत। इतना सुनकर freen कहती है, आपने हमेशा कहा कि यह ठीक है, लेकिन यह ठीक नहीं है और इस तरह आपने मुझे आसानी से जाने दिया। यह सुनकर becky ने freen की तरफ देखा और कहा, क्या ये मेरी गलती है? मुझे क्या करना चाहिए? क्या मुझे तुम्हारी शादी तोड़ देनी चाहिए? क्या तुम मेरे साथ भाग जाओगी? और क्या तुम मेरे लिए अपनी माँ को छोड़ सकती हो बेबी? becky कहती है, मुझे पता है कि आप ऐसा नहीं कर सकती, है ना? freen ने आंसर दिया, नहीं। becky ने आगे कहा, इसलिए मैंने कहा कि ये ठीक है, मैं कुछ नहीं कर सकती, इसलिए मैं तुम्हें जाने दूंगी और अगर तुम मेरे लिए बनी हो तो हम फिर से मिलेंगे। इतना कहकर becky ने खिड़की के बाहर देखा जहां बारिश हो रही थी। उसने सोचा कि आसमान भी इसी तरह रो रहा है। तभी becky ने freen की तरफ देखा और कहा, तुम्हें पता है मैं कोमा से बाहर आई क्योंकि तुमने मुझे वापस आने के लिए कहा था और मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था इंग्लैंड जाते समय कि मैं वापस आऊँगी। सभी लोग उम्मीद खो चुके थे कि मैं कोमा से बाहर नहीं आऊँगी, लेकिन मैं तुम्हारे लिए वापस आई बेबी। इतना कहकर अब becky रोने लगी। अब वह खुद को कंट्रोल नहीं कर सकी। थोड़ी देर बाद becky अपनी चेयर से खड़ी हुई और freen से कहा, मैं तुमसे ब्रेकअप कर रही हूँ ताकि तुम बिना किसी गिल्ट के खुशी से रह सको और आगे बढ़ सको। अपना ख्याल रखना, लेकिन मैं तुमसे हमेशा प्यार करती रहूंगी। इतना कहकर becky बिना पीछे देखे वहां से चली गई। इधर freen अभी भी बैठी रो रही है। अब से उनके रास्ते अलग हैं। करीब एक वीक के बाद becky ने अपने अंकल से कांटेक्ट किया और पिता के सपने उस कंपनी को बनाने के लिए रेडी हो गई। उसके अंकल उसे हर तरह से हेल्प करते थे क्योंकि वे एक अच्छे पर्सन हैं। becky ने पूरी तरह से अपने आप को कंपनी के काम में डुबो दिया। उसकी दादी उसके लिए हमेशा परेशान होती थी। दादी becky को हमेशा बाहर जाने के लिए और लोगों से मिलने के लिए कहती थी। दादी की बात सुनकर becky बस हाँ करती थी, बट वह लोगों से नहीं मिलती थी। वह बस कभी कभी इरिन के साथ जाती थी, लेकिन सबसे ज़्यादा टाइम वह अपने काम में बिताती थी। उसका काम उसे दुख से बचाता था। कभी कभी वह अपने माता पिता की कब्र को देखने के लिए इंग्लैंड जाती थी। टाइम निकलता गया, कई महीने बीत गए, लेकिन उसे freen की शादी का कार्ड नहीं मिला। वह इरिन से पूछना नहीं चाहती थी, लेकिन जब भी इरिन becky को freen के बारे में बताना चाहती थी, becky उससे यही कहती थी कि वह अब आगे बढ़ गई है और अब इस बारे में बात नहीं करना चाहती थी। उसने सोचा कि freen नहीं चाहती कि उसकी शादी में शामिल हो और वह इसके लिए थैंकफुल थी, क्योंकि वह अपने प्यार को किसी और पर्सन के साथ शादी करते नहीं देख सकती थी। वह काम में बिजी रहती थी, वह बस रियलिटी से भागना चाहती थी। कभी कभी becky बार में जाती थी, लेकिन उसे वाइन से नफरत थी। लोग उसे फोर्स करते, लेकिन becky दूसरे रिश्ते के लिए रेडी नहीं थी और उसे ये भी नहीं पता था कि वह कब रेडी होगी या फिर शायद कभी रेडी नहीं होगी। एक दिन becky की दादी ने उसे स्टोर से घर का कुछ सामान लाने के लिए कहा।
इसलिए वह हवेली के रास्ते में एक डिपार्टमेंटल स्टोर में गई। उसने ज़रूरतों की सभी चीज़ें ले ली और बिल पे करने के लिए लाइन में खड़ी हो गई। जब उसकी बारी आई, becky अपनी थॉट में इतनी डूबी हुई थी कि उसके पेमेंट करने के बाद कैशियर ने उसे वहाँ शॉपिंग करने के लिए थैंक यू कहा। ये आवाज़ becky को पता थी कि किसकी आवाज़ है। उसकी पूरी बॉडी स्ट्रेसफुल हो गई। वह सामने वाले पर्सन को देखने के लिए ऊपर देखती है और अपने पास्ट को देखती है। उसने कुछ नहीं कहा, बस धीरे से सिर हिलाया और दुकान के बाहर चली गई। तो दोस्तों, ये था amazing wife का चैप्टर सिक्स। Becky का क्या रिएक्शन होगा अपने पास्ट को देखने के बाद, जानेंगे चैप्टर सेवन में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए be happy and keep smiling.